नमस्कार, मेरा नाम सुनीता केज्रिवाल है, मैं अर्विंद केज्रिवाल जी की धरमपत्नी हूँ, आपके बेटे और आपके भाई अर्विंद केज्रिवाल जी ने जेल से आपके लिए संदेश भेजाएं। मेरे प्यारे देशवासियों, मुझे कल गिरफतार कर लिया गया, मैं अंदर रहूं या बाहर, हर पल देश की सेवा करता रहूंगा, मेरी जिंदगी का एक एक पल देश के लिए समर्पित है, मेरे शरीर का एक एक कत्रा देश के लिए है, इस पृत्वी पर मेरा जीवन ही संघर्ष के लिए हुआ है, आज तक बहुत संघर्ष किये, आगे भी मेरी जिंदगी में बड़े बड़े संघर्ष लिखे हैं, इसी लिए ये गिरफतारी मुझे अचंबित नहीं करती, आप से मुझे बहुत प्यार मिला है, पिछले जन्द में जरूर मैंने बहुत पुन किये होंगे, जो मैं भारत जैसे महान देश में पैदा हुआ, हमें मिलकर फिर से भारत को महान बनाना है, दुनिया का सबसे शक्तिशाली और नमबर वन देश बनाना है, भारत के अंदर और बहार धेरो ऐसी शक्तियां हैं, जो भारत को कमजोर कर रही हैं, हमें सचेत रहकर इन शक्तियों को पहचानना है इन शक्तियों को हराना है और भारत में ही धेरो ऐसे लोग हैं धेरो ताक्ते हैं जो देश भक्त हैं जो भारत को आगे बढ़ाना चाती हैं इन ताक्तों के साथ जुणना है और इन्हें और मजबूत करना है दिल्ली की मेरी माँ भेने सोच रही होंगी केजरीवाल तो अंदर चला गया पता नहीं अब हजार रुपिया मिलेगा या नहीं मेरी सभी माताओं और भेनों से अपील है अपने भाई और अपने बेटे पर फरोसा रखो ऐसी सलाखे नहीं जो आपके भाई और आपके बेटे को जादा दिन अंदर रख सके मैं जल्द बहार आऊँगा और अपना वादा पूरा करूँगा क्या आज तक अभी ऐसा हुआ कि केजरीवाल ने कोई वादा किया और पूरा नहीं किया आपका भाई आपका बेटा लोहे का बना है बहुत मौजबूत है बस एक विंती है एक बार मंदिर जरूर जाना और भगवान से मेरे लिए आशिरवाद मांगना करोडो लोगों की दुआएं मेरे साथ है यही मेरी तागत है आम आदमी पार्टी के सभी कारे करता हूं से भी मेरी अपील है कि मेरे अंदर जाने से समाद सेवा और लोक सेवा का काम रुखना नहीं चाहिए और हां इस विज़े से बीजेपी वालों से भी नफरत नहीं करन वे सब हमारे भाई बैन है मैं जल्द लोट कराऊंगा आपका अपना अर्विन जैहिंद